अस्सलाम वालेकुम everyone, I am doctor Shanta Tahir and आप देख रहे हैं dr.motivation। आज की वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने लगी हूँ twelfth class physics pairing scheme 2023। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले हम बात करते हैं सब्जेक्टिव टाइप यानी एमसीक्यूज़ पर। तो आपके एमसीक्यूज़ जो टोटल आते हैं वो होते हैं 17। तो अब देख लेते हैं हम कितने और कौन-कौन से चैप्टर्स में से आते हैं। चैप्टर नंबर 12 में से आपके दो एमसीक्यूज़ आएंगे, चैप्टर नंबर 13 में से एक एमसीक्यूज़, चैप्टर आपके 14, 15 एंड 16 में से दो दो एमसीक्यूज़, देन आपके चैप्टर 17 में से एक एमसीक्यूज़, चैप्टर 18 और 19 में से आपके दो एमसीक्यूज़, दो दो एमसीक्यूज़, देन आपके चैप्टर 20 में से एक एमसीक्यूज़ एंड आपका चैप्टर 21 में से दो एमसीक्यूज़ आते हैं। ये आपके होता है subjective type for the physics paper. और इसमें आपने फुल मार्क्स किस तरह से गेन करने हैं, आपने एक्सरसाइज के जो आपके होते हैं एमसीक्यूज़ उनको बहुत अच्छे से करना है। नेक्स्ट पर आपने जो पास पेपर के एमसीक्यूज़ होते हैं उनको बहुत अच्छे से करना है। एंड लास्ट में जब आपने लॉन्ग क्वेश्चन कर रहे होना है तो आपने एक बार चैप्टर को अच्छी तरह रीड आउट करना है ताकि आपके सारे एमसीक्यूज़ करेक्ट हों। नेक्स्ट पर हम बात कर लेते हैं सब्जेक्टिव टाइप सेक्शन 1 है आपका शॉर्ट क्वेश्चंस का, क्वेश्चन नंबर 2 है जिसके अंदर आपके चैप्टर नंबर 12, 14 एंड 21 के अंदर से फोर फोर शॉर्ट क्वेश्चन आने हैं। फोर वन ज़ा, फोर टू ज़ा ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा एट, फोर वन ज़ा, फोर टू ज़ा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो आपके टोटल 12 शॉर्ट क्वेश्चन आने हैं जो आपने अटैम्प्ट करने होते हैं। वो आई गेस 9 या 8 होते हैं, ठीक है, ये आपने कंफर्म कर लेना है। मेरे ख्याल से 9 शॉर्ट क्वेश्चन आपने अटैम्प्ट करने होते हैं। तो ये आपने शॉर्ट क्वेश्चन किस तरह से फुल मार्क्स गेन करने हैं, आपने जो एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन है उनको अच्छे से करना है एंड साथ ही साथ आपने जो आपके पास पेपर्स के शॉर्ट क्वेश्चन हैं उनको फिंगर टिप्स पे कर लेना है। मोस्टली आपके बोर्ड के पेपर में पास पेपर के शॉर्ट क्वेश्चन ही आपके रिपीट हुआ करते हैं, तो आपने कभी भी उनको लूज़ नहीं करना, उनको बहुत अच्छे से अटैम्प्ट करना है। Next we have the question number 3। Question number 3 के अंदर आपका जो हमारे पास यूनिट्स हैं उसके अंदर चैप्टर 13 है, 16 है, 17 है एंड 18 है। इन सब में से 3 3 आपके शॉर्ट क्वेश्चंस आने हैं एंड ये भी आपके पास टोटल 12 बनते हैं, तो आपने इनको भी अच्छे से अटेम्प्ट करना है। एक्सरसाइज के मोस्टली आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं physics में वही आ जाया करते हैं, तो आपने एक्सरसाइज और पास पेपर के शॉर्ट क्वेश्चन को बहुत अच्छे से अपने फिंगर टिप्स पर करके जाना है। Next we have the question number 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर आपका चैप्टर नंबर 15, 19 और 20 के अंदर से शॉर्ट क्वेश्चन आने हैं। जो आपका 15 है उसमें से 4 शॉर्ट क्वेश्चंस, 19 में से आपके 3 शॉर्ट क्वेश्चंस एंड 20 में से आपके 2 शॉर्ट क्वेश्चन आने हैं। एंड टोटल मिला के ये आपके बन जाते हैं 4 5 6 7 8 9, टोटल आपके 9 शॉर्ट क्वेश्चंस बन जाते हैं। Next we have the section 2, जिसके अंदर we have the long questions. तो लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए we have the question number 5 first. तो क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर आपके पास चैप्टर नंबर 12 एंड 13 में से पार्ट ए एंड पार्ट बी आएगा। Then we have the question number 6। Question number 6 के अंदर आपके पास चैप्टर नंबर 14 एंड 15 में से part A and part B आएगा। Next we have the question number 7। तो क्वेश्चन नंबर 7 के अंदर आपके पास चैप्टर नंबर 16 एंड 18 में से part A and B, part B आता है। एंड मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि आपने 4 क्वेश्चन एटलीस्ट पेयरिंग के तैयार करके जाने हैं टू गेन फुल मार्क्स। जिन बच्चों ने 85 आउट ऑफ 85 स्कोर करना है उन्होंने फुल, आपने 4 शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चंस का पेयर तैयार करके जाना है। लेकिन जिन्होंने जस्ट पास होना है या अच्छे मार्क्स लेने हैं, लाइक आपने 70 प्लस या 75 तक मार्क्स लेने हैं, तो वो 3 पेयर भी तैयार कर सक-, करके जा सकते हैं। उनको मैं नहीं रिकमेंड करूँगी कि 4 के 4 पेयर से तैयार करें, लेकिन जिन्होंने 85 आउट ऑफ 85 स्कोर करना है तो वो 4 पेयर ज़रूर करके जाएंगे। Next we have the question number 8, जो हमारे पास चैप्टर नंबर 17 और 19 में से part A and part B है। लास्ट में we have the question number 9, जो हमारे पास चैप्टर नंबर 20 एंड 21 में से part A and part B है। तो ये हमारे पास pairing scheme जो है ये ऑल पंजाब बोर्ड्स है, जिसके अंदर we have the Lahore, Rawalpindi, Faisalabad, Sargodha, Bahawalpur, Gujranwala, Sahiwal, Multan, DG Khan and Azad Kashmir के आते हैं। That is all from my side. Thank you so much.